नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि lacosamide tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, lacosamide tablet को कैसे लेना चाहिए और lacosamide tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि lacosamide tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लैकोसामाइड एक सॉल्ट नेम है। lacosamide tablet को लैकोटाइड और लैकोसेट आदि ब्रांड नेम से भी जाना जाता है। lacosamide tablet 50 mg, 100 mg, 150 mg व 200 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। lacosamide tablet का उपयोग मिर्गी और दौरों के इलाज में किया जाता है। lacosamide tablet मिर्गी और दौरों को नियंत्रण करने व रोकने में मदद करती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में lacosamide tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में lacosamide tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, सिर घूमने का आभास होना, चक्कर आना, उल्टी आने का मन होना और आंखों से दोहरा दिखाई देना आदि साइड इफेक्ट्स lacosamide tablet की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा lacosamide tablet की वजह से हाथों व पैरों की गतिविधियों को नियंत्रण करने में परेशानी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि lacosamide tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। lacosamide tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में 50 mg lacosamide tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन बाद में जरूरत पड़ने पर डॉक्टर lacosamide tablet की डोज को ज्यादा भी कर सकते हैं। lacosamide tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है, इसलिए आपको lacosamide tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि lacosamide tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। सुसाइड करने का विचार रखने वाले व्यक्तियों में और डिप्रेशन से पीड़ित व्यक्तियों को lacosamide tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना lacosamide tablet को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए lacosamide tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को lacosamide tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका lacosamide tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।